नमस्कार दोस्तों, धर्म रहस्य चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज जो मैं अनुभव लेने जा रहा हूँ, यह अनुभव एक ऐसे समय का है जब एक तांत्रिक ने ऐसी साधना की जिसके अनुभव से आप लोगों को साधना के दौरान होने वाले विभिन्न प्रकार के अनुभव और शक्तियों से सामना और कैसे शक्तियां प्रपंच रचती हैं, इन सभी के विषय में जानकारी प्राप्त होगी। और यह मेरा पहला एक ऐसा वीडियो है जो ऑडियो फॉर्म में आपको मिल रहा है, क्योंकि अभी तक मैं जो है वीडियो बनाता हूं और ये पहला मैं एक ऐसा ऑडियो बना रहा हूं जिसके माध्यम से आप लोगों को सुनकर आनंद आएगा। और इसके संबंध में लोगों ने मुझसे मांग भी की थी कि आप कोई पॉडकास्ट का वीडियो बनाइए। इसमें हमें आसानी होती है क्योंकि जो भी इसके दौरान एडिटिंग वगैरह नहीं करनी पड़ती तो समय बच जाता है। तो कहीं यात्रा वगैरह में जाने पर और समय का अभाव होने पर ज्यादातर मैं पॉडकास्ट के माध्यम से उस समय आपको वीडियो सुनने के लिए प्रस्तुत करूंगा। इसके अलावा जो लोग सुनना ज्यादा पसंद करते हैं उन्हें यूट्यूब का म्यूजिक ऐप जो है उसको जरूर सुनना चाहिए। वहां पर धर्म रहस्य के वीडियो को आप सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। ऐसा अभी एक फीचर यूट्यूब ने लॉन्च किया है। तो चलिए शुरू करते हैं इस पहले पॉडकास्ट से एक ऐसे तांत्रिक की कहानी जिसने पहली बार पिशाचिनी को सिद्ध किया, उसके जीवन में क्या-क्या अनुभव हुए वह सारे वह आपको इस ऑडियो पोस्टकार्ड के माध्यम से सुनने को मिलेंगे। ये कहानी लगभग आज से बारह सौ वर्ष पुरानी है। यह उस समय का दौर था जब हमारे यहाँ अभी शुरुआत ही हो रही थी और रजवाड़ों का समय था। एक ऐसा समय जब पहली बार इस्लामी आक्रमण भी भारत में शुरू होता है, लेकिन इसके संदर्भ में वहां की जनता को कुछ भी मालूम नहीं था और न ही जनता इन सब चीजों के लिए कभी भी तैयार होती थी। उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं था कि उनका शासक कौन होगा, उन्हें तो सिर्फ उसके प्रति वफादार रहना है। इसी बहुत बड़ी बात का फायदा विदेशी आक्रमणकारियों ने उठाया था, क्योंकि वो यह बात जानते थे कि जनता में से कोई भी व्यक्ति कभी भी राजा नहीं बन सकता, केवल राजा का पुत्र ही राजा बनता है और या फिर किसी दूसरे राजा का पुत्र जो वहां पर हमला करके कब्जा कर ले। इसी वजह से हमारे देश को गुलाम बनाने में बड़ी आसानी हुई, क्योंकि ऐसी मान्यताओं के कारण कोई भी व्यक्ति विरोध के लिए खड़ा ही नहीं हुआ। जो जैसा जी रहा था वह वैसा ही जीता रहा। राजा आए और राजा बदलते रहे। ऐसे ही समय में एक बार की बात है, एक व्यक्ति एक गुरु के पास जाता है। उनके पास पहुंचकर उनसे वार्तालाप करता है। वह एक रहस्यमयी गुरु थे। उनका आश्रम राज्य के बिल्कुल बाहर था। वहां पर स्त्रियां जो कि अपने बालों को खुला रखती थीं, वह बिल्कुल भी बालों को बांधती नहीं थीं। अपने बालों को आखिर वह क्यों नहीं बांधती थी, यह एक सच में रहस्य है। लेकिन यह देखकर सारे लोग आश्चर्य में वहां पर आ जाते थे और उन गुरु के आश्रम में आकर अपनी अपनी समस्याओं को उन्हें बताया करते थे। लेकिन समस्या कभी भी अगर हल हो जाती तो फिर वह उन गुरु को दान और दक्षिणा भी देते थे। वहां के गुरु का यह भी कहना था कि समाज में कोई भी कन्या स्त्री अगर अकेली हो चुकी है तो वह उनके पास आ जाए, और अगर वह उनके पास आती है तो वह उसका पूरा समर्थन करेंगे, उसे अपने पास रखेंगे और उसे बस आश्रम में रहना है और गुरु के कार्यों को करते रहना है। इसी वजह से कई लोग वहां पर गलत कार्यों के लिए भी आते थे, लेकिन गुरु जी की सख्ती के कारण उनकी कोई भी योजना सफल नहीं होती थी। स्त्रियों को अपने पास रखना सदैव ही मुश्किल भरा होता है अगर वह जवान है तो। इस बात को वहां के गुरुजी अच्छी प्रकार से जानते थे, इसीलिए उन्होंने सख्त निर्देश दे रखे थे कि कोई भी स्त्री अकेले किसी भी पुरुष से नहीं मिलेगी। जब भी स्त्रियां किसी भी पुरुष के पास जाएंगी तो कम से कम आठ दस के एक गुट में वहां पर जाएंगी। यह सारी बातें उनके नियम में थी। शायद इसी वजह से राष्ट्र आश्रम पूरी तरह से स्वच्छ था। अब वह व्यक्ति उन गुरु के पास पहुंचता है और उनसे कहता है, गुरुजी मैं तंत्र विद्या सीखना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने सुना है कि तंत्र विद्या के माध्यम से हम संसार की अद्भुत चीजों के बारे में जान सकते हैं। ऐसा भी सुना है कि ऐसी शक्तियों से आप वार्तालाप भी कर सकते हैं। क्या आप मुझे ऐसी कोई विद्या सिखाएंगे? तब उन गुरुजी ने कहा, आकर गुरु से कहना बड़ा ही सरल होता है, लेकिन यह कार्य इतना भी आसान नहीं है। सबसे पहले गुरु mantra की दीक्षा लो, जो कि मैं तुम्हें एक सात्विक mantra दूंगा। इसके माध्यम से मैं तुम्हें पवित्र करूंगा, तुम्हारे पूर्व जन्मों के पाप नष्ट होंगे। अगर तुम में योग्यता मुझे नजर आई तब कहीं जाकर मैं तुम्हें तंत्र विद्या सिखाऊंगा। उसने पूछा, गुरुजी, मैं गुरु मंत्र आपसे लेने के लिए क्या मुझे आश्रम में सदैव रहना पड़ेगा? तब उन्होंने कहा, इसकी भी आवश्यकता नहीं है, तुम इसका मंत्र जाप अभी अपने घर में रहकर करो और जब इसका पूरा विधान जैसा कि मैंने बताया है पूरा हो जाए तब तुम मेरे पास आना, मैं तुम्हें विशेष प्रकार से दीक्षित करूंगा एक ऐसी तांत्रिक साधना के लिए जिसे तुम कर पाओ, तुम्हारी सामर्थ्य को समझते हुए, तुम्हारी स्थिति को जानते हुए। यह बात सुनकर वह व्यक्ति अपने गुरु के रूप में उन्हें स्वीकार करता है। उन गुरुजी ने उसे वह दिव्य मंत्र दिया जिसका जाप वह वर्षों से करते आ रहे थे और उनसे पहले उनके गुरु करते थे। मंत्र को प्राप्त कर वह अपने आप को धन्य समझता हुआ अपने वापस गांव में आ जाता है। इस व्यक्ति के पास धन की कोई कमी नहीं थी। माँ बाप का एक लौता लड़का, लेकिन माँ बाप हमेशा अपने बच्चे के लिए चिंतित रहते हैं और जल्दी से जल्दी उसे गृहस्थ जीवन में लेकर आना चाहते हैं ताकि उनका बुढ़ापा भी आनंद से कटे और उनका पुत्र भी सांसारिक जीवन को अच्छी प्रकार से जीता हुआ आगे का कदम बढ़ाए। तो माँ ने उससे कहा, तुम मंत्र जाप, पूजा पाठ, इन सब के चक्कर में क्यों पड़े हो? अभी तो तुम जवान हो, तुम्हारा उद्देश्य शादी करना होना चाहिए और शादी कर लेने के बाद में तुम्हें जीवन के सारे सुख अपने आप मिलने लगेंगे। हम भी पोता पोती का मुंह देखेंगे और हमारा परिवार आगे बढ़ेगा। इसे छोड़कर पूजा पाठ वगैरह नहीं करना चाहिए क्योंकि इसके कारण तुम्हारा यह जीवन बिगड़ जाएगा। और सबसे बड़ी समस्या यह है कि जवानी में अगर इस प्रकार करोगे तो फिर सन्यासी होकर भटक जाओगे। तब वह परेशान होकर अपने गुरु के पास फिर से जाता है और माता से हुए वार्तालाप को उन्हें कहता है, उनसे पूछता है, गुरुजी, क्या यह सत्य है कि प्रत्येक व्यक्ति का यह कर्तव्य है कि वह शादी करे, बच्चे पैदा करे और अपने जीवन को इसी प्रकार जिए जैसे उसके माँ बाप ने जिया था? गुरु ने मुस्कुराते हुए कहा, जीवन में प्रत्येक व्यक्ति अपने उद्देश्य स्वयं निर्धारित करता है कि उसे करना क्या है। साधारण व्यक्ति जो चल रहा है उसी को सत्य समझता है, उसके परे जाने की उसकी इच्छा कभी नहीं होती। वह अपने जीवन को बचाकर और रक्षा के लिए संयमित होकर जीता है। सारे सुखों का उपभोग वह करना चाहता है, लेकिन साधारण व्यक्ति कभी इस रहस्य को नहीं समझ पाता है कि जीवन इसके परे भी है। जीवन सिर्फ स्वयं के लिए जीना पशु की तरह होता है। जैसे एक पशु दूसरे पशु को अपना खाना खाने नहीं देता, इसी प्रकार संसार में मनुष्य स्वार्थ के लिए दूसरों का अहित भी कर देता है। अब ऐसे में तुम्हें यह बात समझनी होगी कि तुम्हारे जीवन का अंतिम उद्देश्य क्या है। प्रत्येक व्यक्ति को वेदों में बताया गया है कि उसे पुरुषार्थ करने चाहिए। तब उस व्यक्ति ने पूछा, गुरुजी यह पुरुषार्थ क्या होता है और इसका क्या महत्व है? तब उनके गुरुजी ने कहा, सुनो, पुरुषार्थ होने का अर्थ है जैसे पुरुष के रूप में तुमने जन्म लिया है तो जीवन का जो उद्देश्य है उसे पूरा करना ही पुरुषार्थ कहलाता है और यह चार प्रकार से पूरा किया जाता है। प्रथम है धर्म, दूसरा है अर्थ, तीसरा है काम और चौथा है मोक्ष। पहला कार्य व्यक्ति को धर्म पर चलकर अपने जीवन को संयमित होकर जीना चाहिए और सदैव अपने इस सनातन धर्म को आगे बढ़ाने का कार्य भी करते रहना चाहिए। धर्म धारण करने की वस्तु है, अर्थात धर्म से ही जीवन चलता है। हर प्रकार से नैतिक व्यवहार करना, नीतिपरक उद्देश्यों को रखकर आगे बढ़ना, किसी का भी अहित नहीं करना, स्वयं के सुख, परिवार के सुख, समाज के सुख, स्वयं के देश के सुख और मानव जाति के सुख के लिए ही समस्त कर्म करने चाहिए। यही वास्तविक धर्म है। दूसरा है अर्थ, जिसका मतलब होता है संसार की समस्त भौतिक सुख सुविधाओं को भोगना और अपने जीवन का पूर्ण सदुपयोग करना। मनुष्य शरीर सभी प्रकार के सुखों को प्राप्त कर सकता है और यह सारे उद्देश्य माता लक्ष्मी को प्रसन्न करके व्यक्ति अवश्य प्राप्त करे और अपने भौतिक जीवन की सुख सुविधाएं, संपन्नता, वैभव सब कुछ प्राप्त करे और इसे आगे भी बढ़ाए। मनुष्य अपने स्तर तक सीमित ना रहे, अपने कल्याण के स्तर को वृहद करे, यही अर्थ है। तीसरा उद्देश्य होता है काम। काम का अर्थ है अपनी वासनाओं को नियंत्रण में रखते हुए अपनी समस्त इच्छाओं की पूर्ति भी करना, जिसमें हम काम वासना के आधार पर स्त्री पुरुष के प्रेम को देखते हैं। इस प्रेम के माध्यम से हम जीवन को आगे बढ़ाते हैं। एक दूसरे के प्रति लगाव लगातार इसी काम वासना के कारण बना रहता है और इसी के कारण जीवन आगे बढ़ता है। नए जीव के रूप में एक नई संतान पृथ्वी पर आती है और यह वंश परंपरा आगे बढ़ती रहती है। जो कार्य तुम्हारे पिता ने किया, जिसके कारण तुम्हारी उत्पत्ति हुई, यह तुम्हारा भी उद्देश्य है कि वही कार्य तुम भी करो, ताकि जो भी जीवात्मा जन्म लेकर मुक्ति को प्राप्त करना चाहती है वह इस जीवन को आकर जिए और आगे बढ़ाए। उसे अच्छे संस्कार देते हुए आप उसकी मुक्ति का मार्ग प्रदर्शित कर सकते हैं। इसीलिए चौथा और महत्वपूर्ण होता है मोक्ष, जिसकी चर्चा कोई नहीं करना चाहता, लेकिन सबसे बड़ा और अंतिम उद्देश्य मोक्ष ही होता है। तुम्हारी माता शुरू के इन्हीं तीनों उद्देश्यों के लिए तुम्हें भाषण दे रही थी, लेकिन चौथे उद्देश्य के लिए कोई भी तैयार नहीं है। व्यक्ति बार बार यह भूल जाता है कि अंतिम सत्य मृत्यु ही है। आप चाहें कितना भी धन राशि, रुपया पैसा, बड़ी संपत्ति, पुत्र, स्त्रियां, वैभव सब कुछ प्राप्त कर ले, आप राजा की तरह जीवन जिए, किंतु अंतिम सत्य मृत्यु ही है। इस मृत्यु के बाद की अवस्था क्या होगी, इसका निर्धारण करना भी आपके ही हाथ में है। जैसे अगर कल आपको कहीं यात्रा पर जाना है, आज उसके लिए आप पहले अपने कपड़े, यात्रा के लिए वाहन और जाने के लिए पूरी तैयारी कर लेते हैं, ठीक उसी तरह मोक्ष के लिए भी व्यक्ति को तैयारी करनी चाहिए। यह तैयारी गुरु mantra के माध्यम से, साधना के माध्यम से, अपने इष्ट देवी देवता के प्रति समर्पण के माध्यम से, अच्छा सदाचारी जीवन जीते हुए, लगातार साधना में रत रहते हुए आगे बढ़ना ही इसी का मूल उद्देश्य है, ताकि अगर हम किसी गलती के कारण दोबारा मनुष्य का जन्म लें तो भी हमारे अंदर पूर्व जन्म के संस्कार, पूजा पाठ इत्यादि विद्यमान रहे, और अगर हम समझदार हुए तो यही हमारा अंतिम जन्म होगा। तब उस व्यक्ति ने पूछा, आखिर यह होता क्या है और व्यक्ति बार बार जन्म क्यों लेता है? गुरुजी इसके बारे में बताइए। तब उन्होंने कहा, ध्यान से सुनो, जीवन का यह उद्देश्य है कि आप जैसे कर्म करेंगे उसी के अनुरूप आपका आगे का भाग्य निर्मित होता जाता है। लेकिन इच्छाओं के कारण आगे आप उसी इच्छा को पूर्ति करने के लिए विभिन्न प्रकार के कर्म करते रहते हैं, लेकिन सारी इच्छाएं कभी पूरी नहीं हो सकती। यह अंतिम सत्य है। इन्हीं इच्छाओं के कारण बार बार व्यक्ति को जन्म लेना पड़ता है और फिर से आकर इस दुनिया के प्रपंच में फंसकर इन्हीं इच्छाओं के पीछे दौड़ते रहना पड़ता है। केवल साधना, उपासना, गुरु mantra का जाप इत्यादि के कारण हमारे अंदर वैराग्य आ जाता है और फिर अंतिम समय में भी हम विचलित नहीं होते। मृत्यु के समय हम अपने इष्ट को याद करते हैं, क्योंकि यह कहा जाता है कि जब अंतिम समय आता है तो पूरा जीवन आपके सामने फिर से लौट कर आता है और इसके कारण आप बहुत ज्यादा विचलित हो जाते हैं। आपको याद ही नहीं रहता कि इस समय आपको अपना ध्यान अपने देवी या देवता में लगाना चाहिए। यह उस वक्त की सबसे बड़ी माया होती है। इससे बचने का उपाय केवल यही है कि आपने जीवन भर पूजा पाठ, साधना, उपासना की हो, क्योंकि ऐसा होने पर वह दृश्य भी आपके समक्ष निश्चित रूप से आएगा और तब व्यक्ति को याद आ जाएगा कि उसे क्या ध्यान करना है।
कहते हैं मृत्यु के समय जो भी व्यक्ति जिस भी चीज का ध्यान करता है उसी को प्राप्त कर जाता है। इसीलिए उस वक्त भगवत साक्षात्कार की इच्छा रखते हुए उस देवी शक्ति को याद करना चाहिए, क्योंकि उसी को प्राप्त करना मूल उद्देश्य है और ऐसा करने पर साधक को मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। बार बार पृथ्वी पर कष्ट भोगने के लिए जन्म नहीं लेना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर सब कुछ सीमित है। शरीर के रूप में आप पूरी तरह सीमित हैं। यह बातें सुनकर उस व्यक्ति ने कहा, मैं यह सारी बात समझ गया, लेकिन माँ बाप परिवार को कौन समझाए और वह कैसे समझ पाएंगे, क्योंकि जो चीज नहीं दिखती उस पर व्यक्ति विश्वास भी नहीं करता है। तब गुरुजी ने कहा, तुम्हारा जीवन तुम्हारा है, तुम्हारे जीवन के लिए कोई दूसरा जिम्मेदार नहीं हो सकता है। जैसे अगर तुम कहो, माता मुझे भूख लगी है, मेरी जगह आप भोजन कर लेना, मेरा पेट भर जाएगा, और माँ यह कहे, ठीक है मैं तेरे जगह भोजन कर लूंगी, तू चिंता मत कर, तेरी जिम्मेदारी मैं लेती हूँ। क्या यह संभव है? उस व्यक्ति ने कहा, आपने सही बात कही है गुरुजी, यह तो संभव है ही नहीं। गुरु ने कहा, यही तो मैं समझा रहा हूँ कि आपके अपने जीवन के उद्देश्यों और कर्मों के लिए आप ही जिम्मेदार हैं, दूसरा कोई नहीं। अगर आपको कोई दूसरा कुछ ना करने को कहता है तो उससे पूछे कि इसे करने से क्या होगा, ना करने से क्या होगा। उसे समझाएं कि जीवन में मूल उद्देश्य क्या है। आपने जीवन को प्राप्त किया है तो वेदों में वर्णित पुरुषार्थों को करने के लिए आप तैयार हो गए, लेकिन अंतिम उद्देश्य मोक्ष की प्राप्ति के लिए आपने कौन सा तरीका अपनाया है। अब यह बात व्यक्ति को अच्छी तरह समझ में आ चुकी थी, इसलिए उसने परिवार वालों की बातों की ओर कोई भी ध्यान नहीं दिया और अपने गुरु mantra के अनुष्ठान को पूरा करके अपने गुरु के पास लौट कर आ गया। गुरु जी ने कहा, क्या तुम तांत्रिक साधनाओं के लिए लालायित हो या फिर केवल मोक्ष प्राप्त करने की इच्छा से हो? तब उसने कहा, गुरुजी यह तो मुझे पता हो गया है कि अंतिम सत्य मोक्ष की प्राप्ति ही है, लेकिन मेरा भटकाव ना हो, मैं जीवन के अन्य गुप्त रहस्यों को जान पाऊं, इस जीवन के अलावा भी कोई अन्य जीवन है यह समझ पाऊं। और इससे जानना इसलिए भी आवश्यक है गुरुजी, क्योंकि अगर कोई यथार्थवादी व्यक्ति मुझसे तर्क करेगा तो उससे मैं क्या बता पाऊंगा, जबकि मैं कुछ जानता ही नहीं, सिर्फ इतना कि मुझे मोक्ष प्राप्त करना है। और अगर कोई व्यक्ति ये कहे कि मोक्ष जैसी कोई चीज नहीं होती है, मरने के बाद तुम भस्म हो जाओगे, जलकर राख हो जाओगे। इसलिए अपना जीवन खुशी के लिए जियो, जो चाहते हो वह प्राप्त करो, चाहे उसके लिए किसी को जान से ही मारना क्यों ना पड़े। किसी की संपत्ति हो उसे छीन लो, क्योंकि अंतिम सत्य तो मृत्यु ही है। गुरु ने कहा, तुम्हारी बात बिल्कुल सत्य है, मैं समझ गया। तुम तांत्रिक साधनाओं को सिद्ध करके यह समझना चाहते हो कि इस जीवन के अलावा भी एक पारलौकिक जीवन है जहां मरने के बाद व्यक्ति प्रवेश करता है, और यह बात केवल साधना करने वाला व्यक्ति ही समझ सकता है। इसलिए अब तुम साधना करने के लिए उपयुक्त हो, लेकिन इसमें तुम्हारी परीक्षा भी होगी। काम, क्रोध, वासना, सभी प्रकार के दोष, इन सब की परीक्षा ली जा सकती है। इसलिए सबसे पहले तो मैं तुम्हारी परीक्षा ले लेता हूँ, ताकि मुझे विश्वास हो कि तुम कौन सी साधना कर पाओगे। तब उसने कहा, गुरुजी मुझे PishachiniSadhana सिखाइए, क्योंकि मैंने सुना है यह शक्ति जल्दी सिद्ध होती है। पता नहीं वर्षों तक मैं कौन सी साधना करूं और मैं अपना सब्र खो दूं, और अगर सब्र टूट गया तो मैं खुद भी विश्वास नहीं करूंगा कि जीवन में कुछ भी होता है। इसलिए सबसे छोटे स्तर की तीव्र शक्ति पिशाचिनी को ही सिद्ध करना मैं चाहता हूँ, ताकि जल्दी से इस दुनिया के रहस्य को जान पाऊं। तब प्रेम पूर्वक गुरुजी ने कहा, इसलिए सबसे पहले मैं तुम्हारी भय की परीक्षा लूंगा, क्योंकि बाकी चीजें तो तुम स्वयं संभाल लोगे, लेकिन भय यानी कि डर सबसे बड़ा विषय है पिशाचिनी साधनाओं में। यह शक्तियां बहुत भयानक होती हैं और अहित करने में तनिक सी भी देर नहीं लगाती हैं। इसीलिए आवश्यक हो जाता है कि तुम्हारी परीक्षा ली जाए। देखो, पास के ही शमशान भूमि में तुम्हें एक पूरी रात्रि गुजारनी होगी, और यह रात अमावस की रात होगी, क्योंकि इस दिन बुरी शक्तियां जागृत रहती हैं। जाओ और शमशान में जाकर विश्राम करते हुए सो जाओ। अगले दिन सुबह मेरे पास आना। जो अनुभव हुआ मेरे अतिरिक्त किसी अन्य को नहीं बताना, क्योंकि ऐसा करने से आपकी प्रक्रिया दूषित हो जाती है। तब उस व्यक्ति ने कहा, ठीक है, आपने सही कहा, लेकिन गुरुजी माना कि मैं शमशान भूमि में रात को जाऊंगा, लेकिन वहां मेरी रक्षा कौन करेगा? तब गुरुजी ने कहा, वही गुरु mantra जिसे मैंने तुम्हें दिया था वही तुम्हारी रक्षा करेगा, और जितना हो सके भयभीत मत होना, क्योंकि अगर तुम पूरी रात्रि वहां गुजार पाए तो जब वापस आओगे तो तुम इस साधना के लिए उपयुक्त हो चुके होगे। तुमने अपना पहला चरण सभी प्रकार से सिद्ध कर लिया होगा। यह बात सुनकर मुस्कुराते हुए उस व्यक्ति ने अपने गुरु के पैर छुए और उठाया अपना झोला, चल दिया गांव के बाहर के उस शमशान भूमि में। यह शमशान भूमि बहुत ही खतरनाक दिखने में लगती थी। एक हजार साल से यहाँ पर चिताएं जलाई जा रही थी। यह एक दिव्य स्थान था, लेकिन उसे जिसे यह बात समझ में आए। शमशान भूमि के द्वार पर पहुंचते हुए ही उसने देखा वहां अभी भी कई चिताएं जल रही हैं। एक भयंकर बिल्कुल गंदा हाथ में डंडा लिए हुए एक व्यक्ति उसे दिखाई दिया, जो कि उसकी ओर बड़ी तेजी से आ रहा था। वो इतना ज्यादा गंदा था कि उससे दूर से ही बदबू आ रही थी। वह काला भुजंग व्यक्ति जिसकी आंखें लाल लाल थीं, शरीर काला दिखता था, उसके पास पहुंच गया, जिसे देखकर एक क्षण के लिए तो व्यक्ति डर गया। आगे क्या हुआ जानेंगे इस घटना के अगले भाग के अगले पार्ट में। तो अगर आज का यह वीडियो पॉडकास्ट आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका दिन मंगलमय हो। जय मां पराशक्ति।